मिनट चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं SSC MAKER में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो कैसे हैं आप सभी लोग? आज का आपने पेपर देखा होगा। पेपर आपका मैथ का सेक्शन बहुत आसान था और कुछ चीजें तो आपकी रिपीटेड थी जो आपने कल देखा था। कल हमने दो ग्राफ देखा था, कल हमने दो ग्राफ देखा था, वही ग्राफ आपसे पूछा गया था आज भी। ठीक है, इन ग्राफ्स को देखिएगा क्योंकि ये आपके एसएससी एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। ठीक, इन ग्राफ्स को आप लोग देख के जाइएगा क्योंकि आगे ये आपका एसएससी के एग्जाम्स में भी बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये एसएससी के एग्जाम्स में भी ऐसा ग्राफ पूछा गया है। ठीक है, तो आपको मैं यहां पे दिखाऊं तो ये रहा आपका Maths का सेक्शन। ठीक है, ये आपका Maths का सेक्शन है और यहां पे आपके कुछ क्वेश्चंस हैं। देखिए, एक तो आपका ये वाला क्वेश्चन है, आप सभी लोग इस क्वेश्चन को देख रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है और ये आपको यहाँ पे सॉल्व करना होगा। इस क्वेश्चन को आपको यहाँ पे सॉल्व करना होगा। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। क्या दिया गया है, 6.25, इसमें से आपको माइनस करना है 2.23 को, इसमें गुणा करना है 3.35 माइनस में 2.23 है और फिर से इसको यहाँ पे प्लस करना है 0.05 और माइनस का 2.987 है यहाँ पे। ठीक है, तो इसको आप लोग करेंगे, आप सभी लोग इसको यहाँ पे सॉल्व करना होगा। यहाँ पे आपका कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं चलेगा, आपका ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा। आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मैं बता दूं यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा, ज्यादा कुछ नहीं करना है, इसको माइनस करना है और इसको माइनस करके गुणा कर देना है। ठीक, फिर से यहाँ पे ये प्लस में है लेकिन ये संख्या बड़ी है इससे, तो ये संख्या माइनस की ही आएगी, तो इस संख्या में से इसको माइनस करेंगे तो one point, one point five one seven आपका आंसर बचेगा। ठीक है, इसी तरह आपको मैं ये वाला क्वेश्चन कराऊं तो ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी आपका बहुत आसान है। क्या कहा गया है, किसान विकास पत्र में मनोज की बचत का एक तिहाई हिस्सा पब्लिक प्रोविडेंट फंड में उसकी बचत के आधे के बराबर है। तो आपको बताना है यदि उसके पास कुल बचत के रूप में एक लाख पचास हजार है तो उसके पब्लिक प्रोविडेंट फंड में कितनी बचत है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड में उसका बचत कितना है, आपको ये बताना है। आप देख रहे होंगे ये विकास आ, दो जगह बचत कर रहा है, एक मनोज नाम का आदमी है, दो जगह बचत कर रहा है, एक तो आपका किसान विकास फंड है और एक आपका प्रोविडेंट फंड जिसको पीएफ करते हैं ये है। ठीक, कहा गया है मनोज की बचत का एक तिहाई हिस्सा पब्लिक प्रोविडेंट फंड के उसके बचत के आधे हिस्से के बराबर है। यानी जो किसान विकास में जो हिस्सा बचत कर रहा है, इसका एक तिहाई जो है ना, ये इसके पीएफ में जो बचत कर रहा है उसके आधे के बराबर है। तो आपसे यहाँ पे पूछा गया है पीएफ में, पब्लिक प्रोविडेंट फंड में कितने की बचत उसने की है। यहाँ से आपको रेशियो मिल जाएगा। देखिए आपको पता है के बट्टे में पीएफ करेंगे तो ये आपको रेशियो मिल जाएगा तीन बट्टे का दो का। कुल अमाउंट इसका एक लाख पचास हजार का है, यानी पांच रेशियो बराबर एक लाख पचास हजार हो जाएगा। ठीक है, एक रेशियो बराबर इसका तीस हजार हो जाएगा और आपसे जो पूछेगा वो निकाल लेंगे। पीएफ का पूछा है, पीएफ का मतलब दो रेशियो और दो रेशियो आपका साठ हजार यहां पे हो जाएगा। दो रेशियो कितना हो जाएगा, ये आपका साठ हजार, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा साठ हजार आपका सही जवाब हो जाएगा। इसी को आगे बढ़ाएंगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए आसान सा क्वेश्चन पूछा गया है, एकदम ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया है। आपसे कहा गया है सात क्रमिक संख्याओं का, सात क्रमिक संख्याओं का औसत आपको कहा गया है बीस है, तो इन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी आपको बताना है। देखिए कभी भी आपको पता है क्रमिक संख्या का जब हम औसत निकालते हैं, कभी भी जब हम क्रमिक संख्या का औसत निकालते हैं तो इसमें बीच वाली संख्या ही आपका औसत बनके आती है। यदि सात संख्याएं हैं ना, तो देखिए एक दो तीन संख्या इधर, ये आपकी चौथी हो जाएगी, इसके बाद तीन संख्या इधर हो जाएगी। आपको ये जब कराए थे तो आपको बताए थे ये जो आपका बीच वाला संख्या होगा यही औसत बनेगा। यहां पे ये संख्या आपको कहा गया है औसत बीस है, यानी कि बीच वाली संख्या आपकी बीस हो जाएगी। बीस के पहले तीन संख्याएं होंगी और बीस के बाद आपकी तीन संख्याएं होंगी। ठीक है, तो बीस के बाद कौन कौन सी संख्या हो जाएगी, क्रमिक संख्याएं हैं, तो बीस के बाद आपकी एक इक्कीस हो जाएगी, एक आपकी बाईस हो जाएगी, एक आपकी तेईस हो जाएगी। आपसे सबसे बड़ी संख्या पूछी गई है, क्वेश्चन में आपसे सबसे बड़ी संख्या पूछी गई है, तो यहां पे जो आपकी सबसे बड़ी संख्या होगी ये आपकी तेईस हो जाएगी। ठीक है, ये आपकी जो सबसे बड़ी संख्या होगी ये आपकी तेईस हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही जवाब हो जाएगा। बिल्कुल 20 प्लस का 30 आप कर सकते हैं, 20 प्लस का 30 यानी कि 23 आपका यहां पे आंसर हो जाएगा। इसी के साथ और भी एक सवाल है, आपको मैं दिखाऊंगा कौन सा सवाल है। ये देखिए, ये सवाल कल भी आया था, ये सवाल आज फिर से आया है। ये सेम सवाल हमने कल किया था और कल हमने बताया था, देखिए यहां पे कल माइनस साइन था, आज यहां पे प्लस साइन लगाया गया है। और कल मैंने आपको माइनस वाला भी कराया था और साथ में आपको प्लस वाला भी बता दिया था। और यहां पे अगर बच्चे कल देख के गए होंगे तो आपको कल मैंने साफ बताया था ये वाला नहीं होगा, ये जिसका भी आंसर की है उसने गलत किया है। आप ध्यान रखिएगा, कल भी ये वाला सही था, आज भी यही वाला सही था।
कल यहाँ पे माइनस लगा हुआ था, आज यहाँ पे प्लस लगा हुआ है। ये सेम क्वेश्चन आपको मैंने कल कराया है और सेम क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, ठीक है। बस कल माइनस था, आज यहाँ पे प्लस लगा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस का दो हो जाएगा, ठीक। तो ये आपके जो पांच क्वेश्चन थे ना, 22 प्लस एक तेईस नहीं होगा, ध्यान से 22 प्लस एक तेईस नहीं होगा, बीच वाली संख्या आपका होता है, बीच वाले संख्या को ही। अच्छा एक सवाल ये देखिए, अगर आपने दो तीन दिन पहले सिंप्लीफिकेशन पढ़ा होगा, ये सारे सवाल आपके वही हैं जो अभी हमने लास्ट वीक में जितने भी सवाल पढ़े हैं ना, उसी पे सारे सवाल आपसे पूछे गए हैं। सिंप्लीफिकेशन में मैंने आपको ये कराया था, इसमें बताया था यदि आपको दे दे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, यहां पे लगा है माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये चीज हो गया। तो ये मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला बताया था, ये आपका फोर ए बी हो जाता है, ठीक, और नीचे आपको ए गुणे का बी दिया है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, इस ए बी से ए बी कट जाएगा और आपके पास डायरेक्ट फोर आंसर बच जाएगा। क्या बच जाएगा, ऑप्शन ए, यानी कि डायरेक्ट आपके पास यहां पे फोर आंसर बच जाएगा। क्या बच जाएगा, फोर आंसर बच जाएगा। ये आपका फॉर्मूला बेस्ड सवाल था, अगर आप लोग किए होंगे लास्ट वीक भी, अगर आप लोग बस एक वीक क्लास किए होंगे तो उतने में ये सारे क्वेश्चंस आप लोग कर पाए होंगे, ठीक है। एक हफ्ते भी आप लोग क्लास किए होंगे ना, तो उतने में ये सारे के सारे क्वेश्चन आप लोग आराम से कर सकते हैं। अब यहां पे आते हैं ग्राफ पे। ग्राफ भी आपका रिपीट हुआ है, जो कल आपको ग्राफ कराया गया था, कल के पेपर में जो ग्राफ आया था वैसे ही ग्राफ आज भी आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। तो ग्राफ पे चलेंगे, हाँ ये हो गया आपका, यहाँ पे ग्राफ आ गया है। तो इस ग्राफ को देखिए, देखिए कल सर्कल वाला ग्राफ हमने किया था, आज भी सर्कल वाला ग्राफ आपका आया था पेपर में। और यहां पे हम लोग चलेंगे, सबसे पहले कौन सा ग्राफ है आपका, देखिए एक ये ग्राफ आपसे पूछा गया है। इससे पहले आपको बता दूं, ये वाला ग्राफ एसएससी के एग्जाम्स में पूछा गया है। एसएससी के एग्जाम्स में ये ग्राफ पूछा गया है, तो जो बच्चे एसएससी वाले होंगे ना, चाहे सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, जीडी हो, कोई भी एग्जाम के हो, तो ध्यान रखिएगा ये वाला ग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये थोड़ा सा करना इसको मुश्किल हो जाता है, मुश्किल नहीं है, अगर आप पेपर में डायरेक्ट देखेंगे ना तो उस समय आपके लिए थोड़ा सा ये मुश्किल हो जाएगा। पूछा गया है अंग्रेजी में सभी सात छात्रों द्वारा प्राप्त लगभग औसत अंक कितने हैं, आपको ये बताना है। तो देखिए इसमें कैसे होगा ना, आप ध्यान दीजिएगा, दिया गया है विषय अधिकतम अंक, एक विषय में अधिकतम, जैसे हिस्ट्री में 150 नंबर का पेपर है, गणित 130 नंबर का है, अंग्रेजी 120 नंबर का है और बायोलॉजी आपका 100 नंबर का, ऐसे ही ये नंबर दिया गया है, ठीक। अच्छा यहां पे एक चीज दिया गया है ना, ये जो नीचे संख्याएं लिखी गई हैं ये प्रतिशत मार्क दिया गया है, यानी कि अंकित के जो पैंसठ प्रतिशत नंबर आए हैं हिस्ट्री में, 80 प्रतिशत ब्रजेश के आए हैं, वैसे ही यहां पे पैंसठ प्रतिशत ये आपका प्रतिशत दिया गया है। यहां पे एक गलती क्या होता है, एक गलती क्या होता है कि हम मानते हैं 150 नंबर का पेपर है और 150 में से 80 नंबर आ गया, हम ये मान के चलते हैं और यही चीज यहाँ पे गलत हो जाता है, ठीक, यही आपका गलती करा देता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, एसएससी के एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है कई बार, ठीक, तो ध्यान रखिएगा बच्चे, एसएससी में भी ये पूछा जाएगा। क्या हो जाएगा, ये आपको कहा गया ना, पूछा गया है अंग्रेजी में सभी सात छात्रों द्वारा प्राप्त लगभग औसत अंक कितने हैं, आपको ये बताना है। सबसे पहले आप आएँगे यहां पे अंग्रेजी, अंग्रेजी का पेपर 120 नंबर का है, 120 में से अंकित के आए हैं 50% मार्क्स, 50% कहने का मतलब है इसका 60 नंबर आया है। वैसे ही आप इसका नंबर निकालेंगे 85%, इसका 70%, 65%, 90, 80, 80, ये सारे उसके नंबर निकालने होंगे, ठीक है, उसके नंबर आपके निकालने होंगे, उस नंबर को जोड़ के आपको यहां पे औसत निकालना पड़ेगा, ठीक, इन सारे नंबर को जोड़ के आपको औसत नंबर निकालना पड़ेगा। तो ऐसे ये सवाल होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक। आप सारे नंबर को जोड़ेंगे कितना हो रहा है, उसके बाद उसका औसत आपको निकालना पड़ेगा। ये थोड़ा सा कैलकुलेशन आपसे कराएगा इस सवाल में, इसमें आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। वैसे मैं इसका सही आंसर बता दूं, इसका सही आंसर आपका 89 था, ठीक, 89 इसका सही आंसर आएगा। ये मैं पीडीएफ जब डाल देंगे हम लोग टेलीग्राम चैनल पे, तो वहां से आप लोग एक बार इसको सॉल्व करके जरूर देखिएगा, ठीक है, आप उस पे सॉल्व करके जरूर देखिएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी को आगे करेंगे तो पूछा गया है यहां पे आ, सभी छह विषयों में एहान द्वारा प्राप्त कुल अंक कितने हैं। अब आप यहां पे क्या करेंगे, आप सबसे पहले इस ग्राफ को देखेंगे। इस ग्राफ में देखिए कुछ बच्चों के नंबर दिए गए हैं। आप चले जाएंगे कहां पे, इसमें एहान की बात कही गई है तो ये आपका एहान यहां पे दिख रहा होगा। इसको कितने अंक प्राप्त हुए हैं ये आपको बताना है। देखिए आपके बाकी पेपर तो आसान आए हैं, लेकिन ग्राफ में कैलकुलेशन हर जगह पे आया है। कल के ग्राफ में भी कैलकुलेशन था, आज का भी एक ग्राफ आपका कैलकुलेटिव पूछा गया है। अब देखिए 150 में से इसके 90% मार्क्स यहां पे आए हैं, यानी कि 135 नंबर आ गए। यहां पे 150% यानी कि पैंसठ, ये आपका 90% है यानी कि 108, ये आपका 60% है यानी कि 60 हो जाएगा, ये 70 है तो ये 42 हो जाएगा, ये 80 है तो ये 32 हो जाएगा। अब इन सबको आप जोड़ देंगे तो उसको पता चल जाएगा ना कि एहान के कितने नंबर टोटल आए हैं। आप यूनिट डिजिट से भी कर लेंगे, पांच पांच दस आठ अट्ठारह दो बीस दो बाईस, यानी कि इकाई अंक पे आपका बाईस दो आने वाला है, ठीक है। यहां इसके बाद इकाई अंक से सॉल्व कर लीजिए, इकाई अंक पे आपका दो आएगा और सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा था जिसके इकाई अंक पे दो दिया गया था। तो बताने का मेन मकसद ये है ना, क्योंकि ये ग्राफ सेम आपका एसएससी में ऐसा ग्राफ पूछा गया है।
वैसे एसएससी के लिए जब आपको ग्राफ कराएंगे सीजीएल सीएचएसएल के लिए, तो उसमें आपको ये सारे सवाल जरूर हम कराएंगे, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। जो नंबर दिया गया है ना, वो प्रतिशत अंक आपको दिया गया है, वो एग्जैक्ट नंबर नहीं दिया गया है। वैसे ही बाकी के सवाल भी आपके हैं, ध्यान रखिएगा। निम्न से किस विषय में कुल प्रतिशत न्यूनतम है, सबसे कम प्रतिशत किसमें आया है? आपको क्या करना है, इन सबको जोड़ना होगा। इसमें जोड़ घटाव बहुत करना है, इन सबको आपको जोड़ना होगा और आपको बताना होगा कौन सा प्रतिशत आपका न्यूनतम है। सबको सबसे पहले आप लोग जोड़ेंगे और उसके बाद आप लोग बताएंगे कि कौन सा प्रतिशत इसमें न्यूनतम होगा। तो आपको मैं यहां पे आंसर बता देता हूं, इसको मैं सॉल्व कर रखा हूं, आंसर बता दे रहा हूं। यहां पे जोड़ना आपके लिए, यहां पे जोड़ना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, मतलब आ, इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूं, इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी, यानी कि हिंदी इसका सही आंसर आने वाला है। ठीक, इसके बाद मैं अगला क्वेश्चन बता दूं, ब्रिजेश का कुल प्रतिशत अंक आपको बताना है, कुल प्रतिशत अंक लगभग कितना था। तो आप ब्रिजेश वाले सेक्शन में जाएंगे, उसका कुल अंक निकालेंगे, उसने कुल अंक कितना पाया है और पेपर कुल कितने नंबर का हुआ है। तो ब्रिजेश का अंक बट्टे में कुल अंक कितना है और वहां से निकालेंगे आप प्रतिशत, तो आपका यहां पे प्रतिशत आ जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 78% आपका सही जवाब आ जाएगा। ठीक, अच्छा एक और चीज यहां पे देखिएगा, आपसे एक और क्वेश्चन पूछा गया है, सभी विषयों में 60% या उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या कितनी है। ऐसे छात्रों की संख्या बतानी है, ऐसे कितने छात्र हैं जो या तो 60% या फिर 60% से ज्यादा अंक प्राप्त किए हैं। तो आप फिर से ग्राफ को देखेंगे, ऐसे कितने छात्र हैं जो या तो 60 या 60 से ज्यादा प्रतिशत प्राप्त किए हैं। तो आप सभी विषयों की बात कही गई है, सभी विषय की बात कही गई है। तो यहां आएंगे तो यहां पे 35 आ गया तो ये तो खत्म हो जाएगा, ये आपका 60 से कम आ गया ये भी खत्म हो जाएगा, ये आपका 60 या 60 से ज्यादा है एक ये हो जाएगा, ये 40 है खत्म हो जाएगा, ये 50 है खत्म है, ये 40 है खत्म है, एक ये है। यानी कि दो विषय ऐसे हैं, दो छात्र ऐसे हैं, ध्यान रखिएगा यहां पे दो छात्र ऐसे हैं, एक आपका चिराग है, एक आपका गौतम है। ये दो छात्र ऐसे हैं जो कि सभी विषयों में या तो 60 या फिर 60 से ज्यादा प्रतिशत नंबर प्राप्त कर रहे हैं, या तो 60 या तो 60 से ज्यादा प्रतिशत नंबर प्राप्त कर रहे हैं। तो यहां पे कितने छात्र ऐसे हैं, तो यहां पे आपका आंसर हो जाएगा आपके सिर्फ और सिर्फ दो छात्र ऐसे हैं जो कि या तो 60 या फिर 60 से अधिक अंक प्राप्त कर रहे हैं। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये वाला ग्राफ आपका बहुत ही आसान था। एक ग्राफ आपसे पूछा गया था जिसमें कैलकुलेशन आपको करना था। पहला ग्राफ आपका था जिसमें आपको कैलकुलेशन करना था, बट इसके बाद आपका ग्राफ आसान था। इसके बाद वाले ग्राफ आपके सारे आसान थे, इसमें तो कुछ नहीं करना है। देखिए, वर्ष 2016 से 2021 तक कार ए के उत्पादन में अनुमानित वृद्धि कितने प्रतिशत की थी, आपको यह बतानी है। सबसे पहले आप चले जाएंगे कार ए पे। ये आपका कार ए है। कहा गया है 2016 से 2021 तक वृद्धि कितने की हुई है, तो 230 से 255 हुआ है, तो आपको दिख रहा है 25 की वृद्धि हुई है। यह वृद्धि किस पे हुई है, 230 पे हुई है। आपको अनुमानित प्रतिशत बताना है, आपको प्रतिशत बताना है अप्रॉक्स में। तो जब आप 250 को 23 से भाग देंगे तो आपको पता है ये 10 से ज्यादा होगा लेकिन 11 से कम होगा, यानी 10 और 11 के बीच में आपका आंसर बनने वाला है। ठीक, 10 और 11 के बीच में एक ही आंसर दिख रहा है, वो है आंसर ऑप्शन डी आपको दिख रहा होगा। ठीक, ऐसे इस सवाल को थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन लगा के आप सवाल को कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा यहां पे ध्यान दीजिएगा, पिछले वर्षों में किस प्रकार की कार के उत्पादन में सतत वृद्धि दर्ज की गई है, यानी जो उसका प्रोडक्शन हो रहा है ना वो सिर्फ लगातार बढ़ा हुआ है। ठीक है, SSC के एग्जाम में एक ग्राफ आता है, उस पर तीन चार क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, या फिर छोटे छोटे तीन चार ग्राफ आ जाते हैं, उस पर छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं। ठीक, आपके चार क्वेश्चन आते हैं, ऑन एन एवरेज चार क्वेश्चन आपके आते हैं ग्राफ के। ठीक, आपको वो बताना है जहां पे लगातार वृद्धि हुई है। तो हम लगातार वृद्धि को नापेंगे, तो यहां पे वृद्धि हुआ, वृद्धि हुआ, वृद्धि हुआ, यहां पे कमी हो गया, हटा दीजिए। वृद्धि, वृद्धि, यहां पे कमी हुआ, हटा दीजिए। लगातार वृद्धि देखनी है, वृद्धि हुआ, यहां पे कमी हो गया, वृद्धि, वृद्धि, यहां पे कमी हटा दीजिए। यानी कोई भी ऐसा नहीं है, कोई भी ऐसा ग्राफ नहीं है जहां पे आपका लगातार वृद्धि हो रहा है, यानी इनमें से कोई नहीं आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ाए, 2016 से 21 के दौरान एक्स कंपनी द्वारा निर्मित कारों में से किस प्रकार की कार की संख्या अधिकतम थी, यानी 2016 से 21, अब यहां पे देखना होगा 2016 से 21 में दौरान एक्स कार कंपनी द्वारा निर्मित किस प्रकार की कार की संख्या अधिकतम थी। आपको बताना है 2016 से 21 के दौरान किसकी निर्मित की संख्या जो थी, ये आपको दिया गया है। देखिए कौन सी कार की संख्या सबसे अधिकतम थी, आपको बताना है इसमें कौन सी संख्या सबसे अधिकतम है 2016 से 21 में, तो ये आपको जोड़ना पड़ेगा। आपको बताना होगा कौन से कार का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा हुआ है, तो जोड़ के आपको यहाँ पे बताना होगा। यहाँ पे आपको जोड़ के बताना होगा कि किस कार का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा हुआ है, ये आपको थोड़ा सा जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, ये आपको यहाँ पे थोड़ा सा जोड़ना पड़ेगा, सबको जोड़ना पड़ेगा, उसके बाद आपको बताना होगा किस कार का प्रोडक्शन सबसे अधिक हुआ है। ऐसे ही आगे बढ़ें, वर्ष 2018 से 2021 के दौरान कार डी के उत्पादन में लगभग कितने प्रतिशत की कमी हुई है, आपको यह बताना है। ठीक, आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले जैसे हमने ए वाले में वृद्धि नापा है वैसे ही आपको डी वाले में कमी नाप देना है। 2018 से 21 के दौरान डी के उत्पादन में कितने प्रतिशत की कमी हुई, आपको सबसे पहले देखना है 2018 में कितना कितना प्रोडक्शन हुआ, ठीक है, और 2021 में कितना प्रोडक्शन हुआ, और आपको यहाँ से यहाँ कमी नाप लेनी होगी और उसका प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुणा कर देंगे तो आपका प्रतिशत निकल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपका प्रतिशत निकल जाएगा। मैं आपको ऑप्शन बता दे रहा हूं, ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा, आप इसका प्रतिशत निकाल लेंगे। जो भी एसएससी वाले बच्चे हैं सारे ग्राफ करके जाएँगे, उनके लिए ग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारे ग्राफ एसएससी में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। ठीक, वर्ष 2016 में कार ई का उत्पादन वर्ष 2019 में कार बी के उत्पादन का लगभग कितना प्रतिशत है, आपको यह बताना है। आप सबसे पहले देखेंगे 2016 में कार ई का कितना प्रोडक्शन हुआ, 2019 में कार बी का कितना प्रोडक्शन हुआ, और इसका आपको प्रतिशत निकाल लेना है। ठीक है, आपको क्या देखना है, 2016 में ई का प्रोडक्शन आपको देखना है, 2016 में आपको ई का प्रोडक्शन, 2019 में आपको देखना है बी का प्रोडक्शन, इसका आपको निकाल लेना है प्रतिशत। ठीक है, ऐसे आपको प्रतिशत निकाल लेना है और इस 32 का आंसर आपका हो जाएगा 53 पॉइंट का 5 आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक, ऐसे ही आगे बढ़ेंगे तो ये वाले क्वेश्चन आपको मैंने आ, कल के भी क्वेश्चन में आया था, आपने लगातार कल भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, कल भी ये क्वेश्चन सर्कल वाले आपसे पूछे गए थे। कल का जो सर्कल था, बिल्कुल एसएससी के लिए ग्राफ पढ़ना है। कल का जो सेक्शन सर्कल था ना, उसको 360 डिग्री में तोड़ा गया था। ठीक है, 360 डिग्री में कल वाले को बांटा गया था और कल ही मैंने बताया था आपको 360 डिग्री या फिर 100 प्रतिशत में इसको तोड़ के दिया जा सकता है। आज वाले ग्राफ में इसको 100 प्रतिशत पे तोड़ा गया था। क्या किया गया था, इसको 100 प्रतिशत पे तोड़ा गया था। तो आप इसके सवाल देखेंगे तो आपको और भी क्लियर होगा। देखिए, अगर मैं यहीं पे सवाल देखूँ तो कोई भी सवाल आप देखेंगे थोड़ा सा आपको ग्रा, ग्राफ क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या कहा गया है, पुस्तक की रॉयल्टी मुद्रण लागत से कितने प्रतिशत कम है आपको बताना है। यहाँ देखिए रॉयल्टी कौन सी है, तो पुस्तक की रॉयल्टी आपको 20 प्रतिशत की है, इसका प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है, 25 प्रतिशत है। तो रॉयल्टी आपके इससे कितना कम है, तो रॉयल्टी जो है ये आपके मुद्रण से पांच कम है। प्रतिशत में पूछा गया है तो पांच बट्टे पच्चीस गुणे का सौ कर लेंगे, आपका 20 प्रतिशत आंसर आ जाएगा। ठीक है, आपका यहां पे डायरेक्ट 20 प्रतिशत आंसर आ जाएगा। तो ऐसे ही सवाल को करना होता है। ठीक, ये सवाल तो आप लोग कई बार किए हैं, ये सवाल कई बार किए हैं। यदि पुस्तकों की एक निश्चित मात्रा के लिए प्रकाशक को 20,600 मुद्रण लागत के रूप में देना होता है तो इन पुस्तकों के लिए रॉयल्टी की कितनी रकम देनी होगी आपको ये बताना है। कहा गया है आ, किसके लिए, मुद्रण लागत यानी प्रिंटिंग कॉस्ट की बात कही गई है। और प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है, प्रिंटिंग कॉस्ट आपका 25 प्रतिशत है। और क्वेश्चन में कहा जा रहा है आपको 20,600 रुपए दिया गया है प्रिंटिंग कॉस्ट, यानी कि 25 प्रतिशत बराबर 20,600 हो जाएगा। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि रॉयल्टी की रकम कितनी हो जाएगी, रॉयल्टी की रकम आपकी 20 प्रतिशत है। अब यहां देखिए 25 प्रतिशत बीस हजार छह सौ के बराबर है, तो एक प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा, 20,600 बट्टे में 25 के बराबर हो जाएगा। आपको मात्र 20 प्रतिशत निकालना है। ये हो जाएगा आपका पांच, ये हो जाएगा चार, पांच से काटेंगे पांच चौके बीस, एक दो जीरो, यानी कि 16,480 आपका ऐसे आंसर आ जाएगा। ठीक है, कितना आंसर आ जाएगा, 16,480। तो ये वाले ग्राफ आपके बहुत ही आसान होते हैं। ठीक, ये वाले ग्राफ आपके बहुत ही आसान होगा। सर्कल वाला ग्राफ आपने क्लास में भी किया होगा, बहुत ही आसान होता है इसको करना। ठीक है, सर्कल वाले ग्राफ को करना बहुत ही आसान होता है। आगे बढ़ाएंगे इसी सवाल को। अच्छा, एक ये ग्राफ देखिएगा, एक ये ग्राफ आपसे पूछा गया था, इसको मैं सॉल्व करने का तरीका आपको बताऊंगा और ध्यान रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्राफ है ये। यहां पे आप अगर देखेंगे ना तो यहां दिया गया है, ये जो आपको ग्राफ दिया गया है, थोड़ा सा इसको मुझे छोटा करना पड़ेगा। ठीक, इस ग्राफ को देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्राफ है। कहा गया है ना यहां पे निम्न रेखा ग्राफ में एक कंपनी द्वारा 2001 से 2007 के दौरान किए गए आयात की रकम से उस कंपनी की निर्माण निर्यात की रकम का अनुपात दर्शाता है। अब यहां पे ग्राफ में दिया गया है ये अनुपात को दर्शाता है। ठीक, कहा गया है कि ये अनुपात को दर्शाता है, लेकिन आपको रेशियो कहीं नहीं दिख रहा होगा। यहां पे आपको सारे के सारे परसेंटेज में दिख रहे होंगे और सॉरी पॉइंट में दिख रहे होंगे। तो ये रेशियो कैसे होगा, बस इसको आप अगर समझ जाएंगे तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा आप लोग लगा लेंगे। देखिए ये रेशियो है 0.1, सिक्स लिखा गया है ना, लेकिन ये रेशियो लिखा गया है। कैसे रेशियो लिखा गया है? देखिए 0.6 को क्या आप छह बट्टे का 10 लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। छह बट्टे के 10 को क्या आप तीन बट्टे का पांच लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। और आपको पता है कि रेशियो को मैं फ्रैक्शन में लिख सकता हूं, ठीक। रेशियो को मैं क्या कर सकता हूं? रेशियो को मैं फ्रैक्शन में लिख सकता हूं, तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा? तीन रेशियो का पांच हो जाएगा। कंपनी के आयात और निर्यात का रेशियो दिया गया है, तो आयात आपका तीन हो जाएगा, निर्यात आपका पांच हो जाएगा। ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे, 0.8 का मतलब चार बट्टे का पांच हो जाएगा, चार रेशियो पांच हो जाएगा। ऐसे ही सबको करना है। रेशियो में नहीं दिया गया है, बहुत ही अच्छी तरह से रेशियो को पॉइंट में बदल के तब दिया गया है और क्वेश्चन में यहां पे रेशियो लिख दिया गया है, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूज करता है, इसको समझ जाएंगे क्वेश्चन आसान हो जाएगा। ठीक, पूछा गया है किस वर्ष में कंपनी के आयात निर्यात के अल्पतम अनुपातिक थे, यानी the imports were minimum proportionate to the export of the company in the year. मतलब किस साल में, किस साल में आपका इंपोर्ट सबसे कम था, तो आपको दिख रहा होगा यहीं पे आपका रेशियो सबसे कम आ रहा है, यानी कि 2003 आपका आंसर हो जाएगा। किस साल सबसे कम था, जहां पे ये सबसे कम आ रहा है वही आपका सबसे कम होगा, यानी कि 2003 इसमें सही आंसर हो जाएगा। ठीक, 2003 इसका सही जवाब हो जाएगा। 2007 कैसे हो रहा है? 2007 में तो ये सबसे ज्यादा है, कम की बात कही गई है, अल्पतम की बात कही गई है, मिनिमम की बात कही गई है। ठीक है, किसकी बात कही गई है? आयात निर्यात के अल्पतम था, आयात जो है ना निर्यात से सबसे कम था। ठीक, ये आपसे पूछा गया है। ठीक, अच्छा, यदि 2002 में कंपनी का आयात 260 करोड़ है था तो 2002 में कंपनी का निर्यात कितना था आपको यह बताना है। यहां पे देखिए ये क्वेश्चन आप लोग कैसे करेंगे, हमको 2002 पे चलना है और 2002 में आपको 0.8 दिया है, हमने कहा है 0.8 को आप फ्रैक्शन में बदलेंगे तो ये आपका चार बट्टे का पांच हो जाएगा। ऊपर आपका आयात है यानी कि इंपोर्ट है, नीचे आपका निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट है। अच्छा, क्वेश्चन में कहा गया है आयात 260 करोड़ है, यानी चार रेशियो बराबर आपका 260 करोड़ है, तो आपको पांच रेशियो का मान निकालना है। तो कैसे निकलेगा? चार रेशियो बराबर 260 करोड़, एक रेशियो बराबर 260 बट्टे का चार हो जाएगा। पांच रेशियो का मान आपको यहां पे निकालना है। कैसे निकल जाएगा? चार छक चौबीस और चार पंजे बीस, ऐसे हो जाएगा। चार छक चौबीस हो जाएगा और चार पंजे बीस हो जाएगा। पांच पच्चे पच्चीस का पांच कैरी दो, छह पांचे तीस, दो बत्तीस, यानी कि 325 करोड़ आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी 325 करोड़ आपका यहाँ पे सही जवाब आने वाला है। तो ऐसे आप लोग को इस सवाल को करना है। देखिए ये सवाल भले रेशियो कह रहा है लेकिन सारी चीजें पॉइंट में लिख दी गई है। पॉइंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे, फ्रैक्शन ही आपका रेशियो बन जाएगा और उस हिसाब से आप सारे सवाल को लगा लेंगे। बस इतना ही इसमें समझना है। बाकियों का मैं आपको आंसर बता देता हूं ताकि आप लोग करेंगे तो उस आंसर को कर लीजिएगा। इसका आंसर ऑप्शन डी यानी कि 2003 हो जाएगा। इसके बाद 39 की बात करूंगा तो 39 का जो आंसर हो जाएगा ये आपका ऑप्शन बी 450 हो जाएगा। ठीक है, 39 का जो आंसर हो जाएगा 450 हो जाएगा। ठीक, 2007 आ रहा, 2007 कैसे आ रहा है? अच्छा, इसके बाद 41 का ऑप्शन बी 4 हो जाएगा, इसका आपका डाटा इनसफिशियंट आ जाएगा। ठीक है, डाटा यहाँ पे इनसफिशियंट आ जाएगा। तो ऐसे आपको सवाल करेंगे, आप लोग इसको खुद से लगाइएगा। मैंने आपको इसका बेसिक समझा दिया है कि कैसे आपको रेशियो में कैसे कन्वर्ट करना है, बस ये चीज आपको समझनी होगी। ठीक, तो ऐसे आप लोग इस सारे सवाल को करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ाते हैं, अगला ग्राफ देखते हैं। इसमें अगला ग्राफ तो अब इसमें नहीं है, आपको दूसरे पेपर पे ले चलना होगा। ठीक, ठीक है, दूसरे पेपर पे हम लोग चलते हैं, दूसरा पेपर आपका करते हैं। देखिए आप लोग एक चीज मैं यहां पे दिखा दूं, ये वाला ग्राफ आपको दिख रहा है, कितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं, कितने लोग छोड़ रहे हैं। कल के पेपर में भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। कल ग्राफ ही पढ़ा दो, ग्राफ के लिए टाइम लेना पड़ेगा, ग्राफ आपका ढूंढना पड़ेगा। कल ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था ना, कितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं, कितने लोग छोड़ रहे हैं, ये आपका सेम क्वेश्चन कल पूछा गया था, सेम क्वेश्चन आज भी पूछा गया है। यहाँ पे और देखेंगे, इसका डाटा थोड़ा सा क्लियर नहीं है, यहाँ पे ब्लर दिख रहा है। ये वाला क्वेश्चन भी आपसे कल पूछा गया था और ये वाला question same to same question आपसे आज भी पूछा गया है। ठीक है, तो किसी भी एग्जाम में है ना, चाहे वो एसएससी है, चाहे रेलवे है, चाहे स्टेट का कोई भी एग्जाम है, क्वेश्चन रिपीट होता है। आपको सबसे पहले करना होता है किसी भी एग्जाम के लिए आपको बैक ईयर सॉल्व करना होता है कि बैक ईयर में कैसे कैसे सवाल आपसे पूछे गए हैं, इन्हीं सवालों को आपको सबसे पहले करना होता है। अच्छा, एक चीज यदि आप लोग और याद कर पा रहे हो तो कल मैंने आपको लास्ट में बोला था कि दो फॉर्मूले याद करके जाइएगा, A cube plus B cube का और A cube minus B cube का। ठीक, ये वाला सवाल तो आपसे कल पूछा गया था, आज आपसे A cube minus B cube वाला सवाल पूछ दिया गया था। ये सवाल आपसे पूछा गया था, बस आपको 6.73 और इसमें से घटा लेना था 4.38 को, तो आपका यहाँ पे आ जाता आंसर। ये क्वेश्चन आपसे कल पूछा गया था। 13 में से 8 जाएगा, 5 बच जाएगा, चौदह सोलह में से तीन जाएगा, तीन बचेगा, और पांच में से चार जाएगा आपका, पांच में से चार जाएगा, एक बच जाएगा, माइनस ही है 1.35। कितना आंसर आ रहा है इसका? छह दो आएगा ना, 2.35 आएगा, सॉरी ये तो दो होगा, 2.35 आपका ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक, ठीक है, कितना हो जाएगा? 2.35 इसका आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें फिर से पूछा गया है कौन सा फ्रैक्शन इसमें सबसे बड़ा है। आपको कल ही कंपेयर करना सिखाए थे, एक एक करके सबको कंपेयर करिए, एक एक करके सबको कंपेयर कर लीजिए। आप देखिए यदि इसको इसको कंपेयर करेंगे तो इसको यहां गुणा करिएगा, इसको यहां गुणा करिएगा। तेरह अट्ठे कितना हो जाएगा? तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार और सोलह छक्के छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह हो जाएगा। कौन सा बड़ा हुआ? 112 बड़ा है, यानी कि ये वाला इससे बड़ा है, तो इसको हम लोग छोड़ देंगे। अब इसको कंपेयर करेंगे इससे, इसके नीचे वाले को ऊपर, इसके नीचे वाले को ऊपर गुणा कर देंगे। चार सत्ते अट्ठाईस, दो सौ अस्सी हो जाएगा। आठ एकम आठ, आठ तिया चौबीस, यानी कि दो सौ अड़तालीस हो जाएगा। अभी भी आपको यही बड़ा दिख रहा होगा, सेवन अपॉन एट ही बड़ा दिख रहा होगा। इसको इसको कंपेयर करिए, इसके ऊपर वाले को नीचे गुणा कर दीजिए। जैसे सेवन अपॉन एट को अगर आपको कंपेयर करना है सिक्सटी थ्री अपॉन एटी से, तो एक तरीका है, इसको यहां गुणा कर लीजिए, इसको यहां, आठ सत्ते छप्पन, पांच सौ साठ हो जाएगा। आठ तिया चौबीस का चार कैरी दो, आठ छक अड़तालीस, दो पचास, यानी कि आपको यही बड़ा दिख रहा है। इसमें सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? सबसे बड़ा आपका सात बट्टे का आठ हो जाएगा। ठीक, सबसे बड़ा यहां पे सात बट्टे का आठ हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसको करते हैं, 19 का कितना प्रतिशत सात दशमलव का छह हो जाएगा। तो आप देख लीजिए 19 का कितना प्रतिशत सात दशमलव का छह होगा। मान लीजिए 19 का x प्रतिशत, यानी कि x बट्टे का 100, ये कितना है? सात दशमलव का छह है। इसको लाके यहां गुणा करेंगे तो ये आपका 19x बराबर 760 हो जाएगा। ठीक है, और 19 चौक छिहत्तर होता है तो ये आपका 40 हो जाएगा, x बराबर आपका 40 हो जाएगा। ठीक है, x बराबर कितना हो जाएगा? X बराबर आपका 40 हो जाएगा। यहां पे क्या पूछा गया है? 60 से 80 के बीच में सभी अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात करना है। तो 60 से 80 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, सबसे पहले ये निकालेंगे। ग्राफ आता है तो पढ़ाती क्यों नहीं है, एक बार में कुछ एक चीज ही पढ़ाई जा सकती है। ठीक है, आने को सारा चैप्टर आता है, लेकिन एक बार में आपकी एक चीज ही पढ़ाई जा सकती है, एक बार में पांच चैप्टर नहीं पढ़ाया जा सकता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक, आपसे पूछा गया है 60 से 80 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं और उन अभाज्य संख्याओं का आपको औसत निकाल देना है। तो ये आप लोग खुद से करेंगे, 60 से 80 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं। यहां पे नीचे ये क्वेश्चन आपसे कल भी पूछा गया था, ये क्वेश्चन आपसे आज भी पूछा गया है। इस क्वेश्चन को देखिए, यहां पे अनुमान लगा के जाएंगे तो अनुमान लगा के जाने का कोई फायदा नहीं है। आप सीधा क्या करिएगा, आप सीधा यहाँ पे क्या करिएगा, आप बारह हजार कितना है, एक लाख बीस हजार चार सौ नौ है, इसका आप अंडर रूट निकाल लीजिएगा, स्क्वायर रूट आप इसका निकाल लीजिएगा। स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, आप इसका सबसे पहले स्क्वायर रूट निकाल लेंगे। स्क्वायर रूट निकालने का तरीका दो दो का पेयर बनाते हैं। अच्छा, अब ये देखिए किसका स्क्वायर है, किसी का स्क्वायर होना चाहिए या फिर उससे कम होना चाहिए। तीन तिया क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, यहां पे तीन बचेगा, यहां पे इस तीन को आपको जोड़ना भी पड़ेगा तो छह बच जाएगा, सात में दो जीरो यानी कि जीरो चार, दो संख्या एक साथ यहां पे उतरती हैं। ठीक है, यदि आपको ये थोड़ा सा पता हो, अगर आपको ये थोड़ा सा अंडर रूट निकालना पता हो, स्क्वायर रूट निकालना पता है, तो आप सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट निकाल लेंगे। स्क्वायर रूट आपका इसका कितना आ रहा है, इसका आपका तीन सौ सैंतालीस आ रहा है। ठीक है, इसका आपका तीन सौ सैंतालीस यानी कि 3.47 आपका आएगा। ठीक, 3.47 आएगा और इसका आपका 112 यानी कि 1.12 आपका आएगा। इस मेथड से आप लोग निकाल लेंगे, आसान पड़ेगा। और इसमें से ये घटा देंगे तो कितना बच जाएगा, 2.35 आपके पास बच जाएगा। ठीक, किसी दिन आपको ये वाला मेथड में इसका अंडर रूट निकालना सिखा दूंगा। किसी दिन सुबह वाली क्लास में अंडर रूट कैसे निकालते हैं ये मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा। वैसे आप लोग अगर पढ़े भी होंगे ना तो कुछ चीजें आपको आती भी होंगी। आप लोग अगर पढ़े होंगे तो ये आप सेवन एट्थ में ये सारी चीजें पढ़ते हैं और ये आपको आता भी होगा। ठीक, ये आपको आता भी होगा, नहीं आता होगा तो किसी दिन सुबह वाली क्लास में मैं इसको सिखा दूंगा, आसान है, आप लोग सीख जाएंगे इसको। ठीक, तो ये तो आपके Maths के सवाल थे। Maths के पांचों सवाल आपसे आसान पूछे जा रहे हैं और डेली एक ही सवाल आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, ग्राफ आपको कराया गया है, जो भी है ग्राफ आपको कराया गया है, आप लोग ग्राफ की क्लास देखिए एसएससी, इस पे कई बार आपको ग्राफ कराया गया है। डेली क्लास करेंगे तब आपको पता चलेगा। कई बार आपका रात में आपको अजय सर भी ग्राफ कराए हैं। और हाँ, यहां देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। देखिए आपको मैं बता दूं, ये क्वेश्चन कल भी पूछा गया था। यहां पे भी मुझे ये आ, ये इमेज क्लियर नहीं है तो ये डिजिट मुझे भी क्लियर नहीं दिख रहा है, शायद शायद आपको यहां पे क्लियर दिख रहा होगा। कल के पेपर में भी क्या था, यहां पे कल के पेपर में भी क्या था, यहां पे क्या हो रहा था ना, कुछ लोग एंटर कर रहे थे, जैसे 400 लोग एडमिशन ले रहे हैं तो यहां से क्या हो रहा है, 300 लोग स्कूल को छोड़ भी दे रहे हैं। 400 लोग आ रहे हैं लेकिन 300 लोग स्कूल को छोड़ भी रहे हैं, यानी कि क्या हुआ, ओवरऑल 100 लोग इस स्कूल में बढ़े हैं। कल भी ऐसा हो रहा था ना, कंपनी में कुछ एम्प्लॉय आ रहे हैं, कंपनी में कुछ एम्प्लॉय आ रहे हैं लेकिन कुछ उसमें से छोड़ के चले भी जा रहे थे, तो वैसे ही सेम क्वेश्चन आज आपको दिया गया था और सेम टू सेम जैसे जैसे सवाल कल पूछे गए थे ना, वैसे ही आपको सवाल आज भी पूछे गए हैं। जैसे सबसे पहले आपको मैंने बताया था कैसे करना है, 400 एम्प्लॉय, 400 बच्चे स्कूल में एडमिशन लिए हैं लेकिन 300 बच्चे छोड़ के चले गए हैं, यानी कि ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल स्कूल में 100 बच्चे आपके बढ़ जाएँगे। इसी बेस पे आपके सारे सवाल पूछे गए थे, ठीक, इसी बेस पे आपके सारे सवाल पूछे गए थे। मैं आपको इसका आंसर बता दूँगा, ठीक है, आपको मैं इसका आंसर बता दूँगा क्योंकि सबको मैं करने जाऊँगा यहाँ पे बहुत ही सामने, बहुत ही टाइम आपका लगेगा क्योंकि हर एक कैलकुलेशन आपको करना होगा। ये पीडीएफ मैं आपको डलवा दूँगा टेलीग्राम Channel पे, आप टेलीग्राम Channel से ये पीडीएफ देखेंगे और साथ में ये सारे सवाल लगाएँगे क्योंकि ये सारे सवाल आपके एसएससी एग्जाम्स के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसा ग्राफ नहीं पढ़ाया है, ये वाला ग्राफ आपके कल के पेपर में आया है, ये आपका नॉर्मल ग्राफ नहीं है, नॉर्मल एग्जाम्स में आपको ये ग्राफ नहीं पूछा जाता है, ठीक है, लेकिन ये आपको जरूर कहीं ना कहीं किसी लेक्चर में कराया गया होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं कराया गया होगा, ग्राफ आपको कहीं ना कहीं कराया गया होगा, ठीक। आपको मैं बता दूँ, देखिए इसका क्या हो जाएगा, 64 का आपको मैं आंसर बता देता हूं, इसका आंसर ऑप्शन सी यानी कि 2012 हो जाएगा। 65 का आपका शायद 1.7 था, ऑप्शन सी इसका सही जवाब था। ऐसे आप लोग सारे को कैलकुलेट करेंगे, ठीक, सबको आपको कैलकुलेट करना होगा, आप लोग करिएगा। और किसी दिन क्लास में भी एक एक करके मैं इस ग्राफ को सुबह वाली क्लास में, अगले संडे को जब मैं आपको क्वेश्चन कराऊँगा ना, तो एक एक करके एक एक ग्राफ मैं आपको एक्सप्लेन करता हुआ चले जाऊँगा, ठीक। जब अगले संडे को मैं आपको क्विज कराता हूँ तो उस क्विज में मैं इस ग्राफ को धीरे धीरे इंक्लूड कर लूँगा और बाकी जब डीआई पढ़ेंगे तब सारा का सारा ग्राफ आपको मैं पढ़ा दूँगा, ठीक। इसमें क्या हो जाएगा, 2014 इसका आंसर शायद 3150 था, 66 का आंसर था 3150, ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक। इसके बाद इसी में आगे बढ़ेंगे, इसी में आगे बढ़ेंगे तो इसका क्या था, इसका सात रेशियो का 10 था, क्या है 67 का था आपका सात रेशियो का 10, और आपका 68 का कितना था, 89.98, एक मिनट, 68 का कितना आंसर था, 68 का answer the number of students studying in 68 का ऑप्शन डी 93.75% था, ठीक है। इसको आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे क्योंकि यहाँ पे ये ग्राफ एग्जैक्ट एकदम क्लियर ग्राफ नहीं है, आपका यहाँ पे नंबर एग्जैक्ट नहीं दिख रहा है, नहीं तो एक आध हम लोग इसमें लगाते भी, ठीक है। ये बोर्ड पे थोड़ा सा स्कैन किया हुआ है तो जूम करने पे आपको भी शायद पता नहीं क्लियर दिख रहा होगी नहीं, लेकिन यहाँ पे मुझे ये क्लियर नहीं दिख रहा है, नहीं तो इसको थोड़ा बहुत मैं भी इसको यहाँ पे सॉल्व एक आध क्वेश्चन आपका करा देता। बाकी कल आपको कराया था बिल्कुल सेम वैसे ही ये ग्राफ आपसे पूछा गया है, ठीक। चलिए तो ये अब आगे इसी में बढ़ेंगे। देखिए ये ग्राफ भी आपसे कल पूछा गया था, ऐसा ही ग्राफ आपसे कल पूछा गया था।
ठीक है, ऐसा ग्राफ आपसे कल भी पूछा गया था, इसमें भी आपके ये डिजिट क्लियर नहीं है, ये वाले डिजिट क्या लिखे गए हैं, ठीक। और कल आपसे सेम ग्राफ पूछा गया था और सेम ऐसे ही आपके क्वेश्चन भी पूछे गए थे, ठीक है। तो ऐसे सवाल आपसे लगातार रिपीट हो रहे हैं, इसको हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। आपको ये देखिए टेबल वाले ग्राफ आपको दिए गए हैं, ठीक। इसका मैं आंसर बता देता हूं, हो सकता है आपका जब टेलीग्राम पे ये पीडीएफ जाए तो उस समय आपका क्लियर इमेज आ जाए। जब टेलीग्राम पे पीडीएफ जाए ना तो हो सकता है उसमें आपका इमेज क्लियर आ जाए, तो वहां से आप लोग इस क्वेश्चन को आराम से लगा पाए, ठीक। तो जा भाई, चलिए इसका मैं आंसर बता दूं, 69 का आपका ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद 69 का ये हो, ये हो जाएगा। 70 का आपका ऑप्शन हो जाएगा 23 प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन सी सही जवाब है। 73 का आपका है, 73 का है आपका 183, यहां पे आपका है 72 का जो है ये आपका 4 है, यहां पे 4 लिखा हुआ है, ये 4 आपका सही जवाब हो जाएगा। ऐसे ही मैं आपको आगे बता दूं, ये ग्राफ आपका आसान है, ये ग्राफ कभी भी आपको किसी भी एग्जाम में मिलेगा, आसानी रहता है, बस यहां से वैल्यूज आपको देखनी होती है, इस पे वैल्यू ऑलरेडी लिख रखी है और इसी बेस पे आपको सवाल कर देना होता है। 71 का आपका 2002 यानी कि ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, ठीक। हाँ, ग्राफ के क्वेश्चन 20 क्वेश्चन आपके आए हुए हैं और एक आध ग्राफ तो इसमें बहुत ही कैलकुलेटिव है, इसमें एक आध ग्राफ बहुत ही आपके कैलकुलेटिव है, ठीक है। देखिए आपके दो ग्राफ यहाँ पे और हैं, ठीक। इन दोनों ग्राफ को मैं किसी दिन आ, अगले संडे को मैं क्या करूंगा, इन ग्राफ्स को मैं सुबह वाली क्लास में लेके आपको करा दूंगा, ठीक। सुबह वाली क्लास में आपको इन दोनों ग्राफ को लेके करा दूंगा। इन दोनों ग्राफ का क्या, जितने भी आपके ग्राफ आए हुए हैं ना, जितने भी ग्राफ आपके पूछे गए हैं उसको मैं एक एक करके जब आपकी क्लास में क्विज कराऊंगा उस टाइप के ग्राफ में आपको एक एक करके सारे के सारे करा दूंगा, ठीक। चलिए, कल एग्जाम है, कल किसका एग्जाम है, कल किसका एग्जाम है, अंकित यादव कल किसका एग्जाम है? शायद आज मुझे लग रहा है दो दिन एग्जाम खत्म हो गया आपका, ठीक है। चलिए तो इसका मैं आंसर बता देता हूं ताकि आप लोग करेंगे भी ना तो आंसर आप लोग को कर लेंगे, ठीक है। मैं आपको ये क्वेश्चन सारे मैं सॉल्व कर रखा हूं। आपका क्या हो जाएगा, यहां पे क्या हो जाएगा 74, 74 का आपका है 74 का है आपका 77 है ऑप्शन बी, 75 का है आपका 234 यानी कि ऑप्शन बी, 76 का है आपका 208 115 ऑप्शन ए, और 77 का क्या है, 77 और 78 का आपका आंसर है, ये है आपका 138 और 78 का है 35 रेशियो का 11। ठीक, आप लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा। यहां पे है 79 का है आपका 2.4 और है आपका 80, 80 का है 5 मिलियन और है आपका 81, ठीक है, 81 का है आपका 1 रेशियो का 2, 82 का है आपका 1 पॉइंट का 8 और 83 का है आपका इनमें से कोई नहीं यानी कि ऑप्शन डी। ठीक, तो ग्राफ आपके कल दिल्ली पुलिस का एग्जाम है, दिल्ली पुलिस का एग्जाम है, दिल्ली पुलिस में आपका जो ग्राफ आएगा ना, बेसिक ग्राफ आता है, बहुत ज्यादा आपका बड़ा ग्राफ नहीं आएगा। देखिए आपको मैं बता दूं, या तो आपके सामने सर्कल आएगा, ठीक है, या तो सर्कल आएगा या फिर ये आपका लाइन आएगा। ये सारे जो भी हैं ये सारे ग्राफ आपको मिलते हैं और इनको सॉल्व करना काफी आसान होता है। ठीक है, इनको सॉल्व करना काफी आसान होता है। सर्कल वाले तो कई बार आपने क्लास में पढ़ा होगा, अभी कुछ दिन पहले आपको अजय सर ने भी क्लास कराया होगा, तो ये सारे ग्राफ आपको उन्होंने सारे सिखाए होंगे। ठीक, तो ऐसे सवाल आपके पूछे जाएंगे। आ, तो चलिए आज के सेशन को मैं यहीं पे खत्म करूंगा। बता दूं जो भी बच्चे ग्रुप डी वाले हैं, सॉरी ग्रुप डी कह रहे हैं, एसएससी जीडी वाले, एसएससी जीडी वाले जो भी बच्चे हैं, आपको बता दूं दिवाली, दिवाली का ऑफर चल रहा है और साथ में आपको ये बैच आपको सिर्फ और सिर्फ दो सौ पचास रुपए में मिल जाएगा। यहाँ पे एसएससी जीडी का बैच आपको दो सौ पचास में मिल जाएगा। कंप्लीट वीडियो कोर्स होगा, डाउट सेशन, सारी चीजें आपके एकदम बेहतरीन ढंग से यहाँ पे चलाई जाएंगी। जो भी यहाँ पे होगा सारे के सारे क्लास आपके बहुत ही बेहतरीन ढंग से चलाई जाएंगी। इसके साथ मैं बता दूं आपका बहुत ही जल्द एसएससी सीएचएसएल का भी बैच आ जाएगा, कल आपका ये भी बैच आ जाएगा और साथ में एसएससी एमटीएस का भी कल से बैच आपको मिलने लगेगा। ठीक है, तो ये बहुत जल्द आपके सामने सारी चीजें आने वाली हैं और बहुत ही सस्ते रेट पर आने वाली हैं। ठीक, चलिए तो आपका आज का सेशन मैं यहीं पे खत्म करूंगा। जो भी बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, SSC MAKER का ऐप डाउनलोड करिए और जाके आप सभी लोग इस बैच से जल्दी से जुड़ जाइए। ठीक, आज का सेशन मैं यहीं पे खत्म करूंगा। आप सभी लोग इस क्लास को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को, इस चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा। मिलते हैं सुबह वाली क्लास में, नौ बजे वाली क्लास में मिलेंगे। आपको टाइम एंड वर्क करा रहे हैं और उसी को कल हम लोग खत्म करेंगे। ठीक, तो चलिए आज का सेशन मैं यहीं पे खत्म करता हूं। मिलता हूं आपसे कल सुबह नौ बजे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।